दोस्तों, क्या आप भी अपने मोबाइल फ़ोन के अंदर अपना data saver setting को यूज करना चाहते हैं, इसे ऑन करना चाहते हैं और पता लगाना चाहते हैं कि आखिरकार हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर data saver ऑन करने से, data saver setting on करने से क्या मोबाइल के अंदर परिवर्तन पड़ेगा और हमारा डेटा कितना बचेगा और हमारा डेटा कितना खर्च होगा और कौन-कौन सा एप्लीकेशन हमारा डेटा यूज कर सकते हैं, पूरा डिटेल्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, जो वीडियो आप देख रहे हैं उस वीडियो को आपको पूरा का पूरा आपको देखना पड़ेगा, यानी कि आपको फुल वीडियो आपको देखना पड़ेगा, तभी आपको पता चलेगा। अब आपको करना क्या है, आपको मोबाइल फोन के अंदर अपना सेटिंग ओपन करना है। जैसे आप सेटिंग ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको कनेक्शन सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप कनेक्शन सेटिंग पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको डेटा यूजर सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मिल जाता है data saver setting. अब आपको करना क्या है, इस पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आपको देखने को मिल जाएगा टर्न ऑन नाउ। अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल कर देते हैं तो इसके अंदर आपको बताया जाता है, आप इसे रीड कर सकते हैं। इसके अंदर आपको बताया जाता है कि अगर आप अपने मोबाइल फोन के अंदर data saver setting को ऑन कर देते हैं तो क्या होगा, जो आपका यहाँ पे ये बैकग्राउंड आपको देखने को मिल जाता है, ये होता है आपका बैकग्राउंड, और यहाँ पे जितना सारा आपका एप्लीकेशन होगा वो आपका रन नहीं करेगा। आपके बैकग्राउंड में कोई भी एप्लीकेशन आपका रन नहीं करेगा अगर आप अपने मोबाइल फोन के अंदर आप data saver setting को यहाँ से ऑन कर देते हैं तो। अगर दोस्तों आप यहाँ पे अपना data saver ऑन से यानी कि data saver को सेटिंग को ऑन करना चाहते हैं और फिर भी आप किसी भी एप्लीकेशन को यूज करना चाहते हैं और वो एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड में रन भी करे, तो आप यहां से देखने को मिलेगा allow to use data while data saver is on, यानी कि यहां से आप उस एप्लीकेशन को आप परमिशन दे सकते हैं कि जब अपने मोबाइल फोन के अंदर आप यहां पे data saver ऑन कर दें फिर भी वह एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड में रन करेगा और वह एप्लीकेशन के अंदर आपका डेटा भी यूज होगा। आपको इस पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपका सारा एप्लीकेशन मिल जाएगा और यहाँ पे आप उस एप्लीकेशन को यहाँ से आप इनेबल कर सकते हैं। तो जैसे हम यहाँ पे क्रोम ब्राउजर को इनेबल करते हैं तो अब क्या होगा कि हमारे मोबाइल फोन के अंदर हमारा data saver ऑन रहेगा, फिर भी हमारा क्रोम ब्राउजर यहाँ पे रन करेगा हमारे बैकग्राउंड में। अगर हम उसमें कुछ भी डाउनलोड करेंगे तो हमारा डाउनलोड होगा और अच्छे से वर्क करेगा। तो ऐसे अपने मोबाइल फोन के अंदर आप data saver setting को ऑन कर सकते हैं। इसे ऑन करने से आपका डेटा बहुत सारा बच जाता है, क्योंकि आपको पता होगा कि आपके बैकग्राउंड में बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशन होती हैं जो हमेशा रन करती रहती हैं। तो आप यहाँ पे इस सेटिंग को इनेबल करेंगे तो आपका डेटा भी बचेगा और आपका आपके मोबाइल फोन के अंदर कोई भी एप्लीकेशन बैकग्राउंड में रन नहीं करेगी। अगर आप इस सेटिंग को डिसेबल कर देंगे तो दोस्तों क्या होगा कि आपके मोबाइल फोन के अंदर आपका कोई भी एप्लीकेशन आपके बैकग्राउंड में रन करने से रुकेगी नहीं। अगर आप इस सेटिंग को ऑफ करके रखेंगे यानी कि बंद करके रखेंगे तो आपके मोबाइल फोन के अंदर एक और परिवर्तन पड़ेगा कि आपके मोबाइल फोन के अंदर सारा एप्लीकेशन अच्छे से वर्क करेगा। जब सारे एप्लीकेशन को आपका इंटरनेट मिलेगा तो वो एप्लीकेशन का सा, सारा का सारा एप्लीकेशन आपका अच्छे से रन करेगा, अच्छे से काम करेगा, तो आपका मोबाइल फोन हैक भी नहीं करेगा, यानी कि हैंग भी नहीं करेगा। यह सेटिंग आप तब यूज कर सकते हैं जब आपके मोबाइल फोन के अंदर यहाँ पे आपका बैटरी कम हो या आपका डेटा कम हो, तब आप इस सेटिंग को यूज कर सकते हैं। तो आज मैं आशा करूंगा आज इस वीडियो के अंदर आपको पूरा डिटेल्स में पता चल गया होगा कि आखिरकार data saver setting अपने फोन के अंदर कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।